17 माई को दर्यागंज के दर्गा साबरी के पास मुहिनुदीन कुरैशी का जो कतल मामला था वो दिल्ली पुलिस ने सॉल्फ कर लिया लगतार 9 दिन की दिनरात मेहनत के बाद में इस मामले को सुलजाया गया और आप लोग जानकर हैरान होंगे कि कातिल कोई और नहीं बलके मुहिनुदीन की अपनी पतनी जेबा कुरैशी थी दरसल उसके शुएब नाम के एक उतर प्रदेश के हापुर में रहने वाले लड़के से संबंद हुए और बिचले काफी वक्त से ये तमाम मामला चल रहा था शुएब के जरीए एक पिलर को हायर किया गया और उसके जरीए सतरा तारिख की रात को जो कुछ हुआ वो आप लोगों से नहीं चिपा बहुत लोगों में इस बात को लेकर के जिग्यासती के आखिर कौन कातिल है मुहिनुदीन कुरेशी को किसने मारा और क्यों मारा उसके पीछे की वज़ा क्या थी लगतार ये मामला चलता रहा DCP Central District शोयता चोहान एक प्रेस कॉंफेंस शुरू करने जा रही है इस पूरे कतल मामले को ले करके आई चली एक पुलीस हैटकॉटर और जानिये के आखिर कतल की वज़ा क्या थी और क्यों एक पत्नी ने अपने आशिक के साथ मिल करके पती कही कतल करा दिया इसी महीने की 17 तारिक को दरिया गंज के इलाके में मोहिनोदीन नाम के एक शक्स को गोली मार कर उनके हत्या कर दी गई ये मडर एक क्राउडेड इलाके में हुआ और रात के वक्त करीब 10 बजे क्या आसपास दो लोग एक मोटर साइकल पर सवारो कर आए और उन्होंने मोहिनोदीन कुरेशी नाम के इस शक्स को जिसकी उमर 49 यर्ज है उसको गोली मार कर उनकी हत्या कर दी ये एक तरह से एक ब्लाइंड मर्डर था और हमें ऐसा लगा कि एक सुपारी किलिंग हो सकती है क्योंकि जो उन्होंने मारा था उनकी ना कोई पहचान हो रही थी ना किसी को उनके मरने का कोई कारण समझ आ रहा था तो ये एक केस जो है थोड़ा डिफिकल्ट रहा हमारे लिए लेकिन हमारी स्पेशल स्टाफ की टीम ने और स्पेशली एक हम लोगों ने इसमें तीन चार टीम एक साथ लगाई थी जिसमें से स्पेशल स्टाफ की टीम अलॉंग विद टीम फ्रॉम पुली स्टेशन दरिया गंच पुली स्टेशन आनन्द परवत और AATS इन सभी टीम ने मिलकर इसमें काम किया है और इस केस को अभी छुजा दिया है इसमें हमने तीन लोगों को गिरफतार किया है और अिन की पतनी का इसमें जो मेन लोल इसमें निकल कर आया कि इक इस़ो पतनी है वो इस मर्डर की मास्टर माइड थी और उन्होंने एक और अपने जानकार शोईब नाम के ग्रति को जो कि उसका इंसिडेंटली लवर है और उसके साथ मिलकर इन्होंने इस मर्डर को प्लाइन किया और गोली चलवा कर इनकी हत्या कि तो यह तरह से एक ब्लाइंड केस था पूरी तरह से हमें इसमें सबसे पहले हमने cctv's कित्रू हमने पता कर यह कोशिश कि किए का सेलेंट्स कॉन है कहां से आये हैं किस तरफ गए हैं उसका हमने रूट मैपिंग करने की कोशिश की उस रूट में हमें वालूम चला कि जिस प्लाइन की ती उसको वह क्योंकि रात का वक्त था और लाके में बैरिकेडिंग कर दी गई थी तो वह उसको मोटर साइकल को वहीं छोड़ कर वहां से भाग गए और ये एक मडर एक पूरी उन्होंने एक प्लाइनिंग की थी एक सोची समझी साजिश थी वहां पे मोटर साइकल छोड़ने के बाद उन्होंने अलग-अलग आटो बदले दिली के अलग-अलग जगाओं पे वह गए और तीन या चार आटो बदल के फिर अपनी कोई गाड़ी लेके वहां से भाग निकलें तो सीसी टीवी के थ्रू हमने मोटर साइकल के पहचान की जो हमें दरिया गंच के इलाके में एक बैरिकेट के पास मिल गई ये जो मोटर साइकल है वो चोरी की है ये मेरट के इलाके से च चानबीन की हमने फैमिली के और उनके टच में आने वाले बाकी लोगों की भी CDR के अनालेसिस किये स्पैशली यूपी साइट के नंबर्स हमने उसमें ढूंडे करीब एक हजार के लगभग CDR जो के में रखती और उनके जो कॉंटाट्स के हमने निकाले उन सब का एक काफी बारीकी से अनालेसिस किया गया उसमें से कुछ नंबर आइंटिफाई हुए जो उस तरह के हो सकते थे उनके आगे हमने तर्तीश की हमने जो हमारे विक्टिम हैं उनका फोन हम लोगों ने लिया था फैमिली के और कुछ मेंबर्स के भी फोन लिये और उन फोन में जो डिली जो हमारे पर CCTV में जो हाव भाव और जिस तरह की टी-शिर्ट कपड़े आ रहे थे उससे मिलते जूलते कुछ पहने वे हमें उस फोटोग्राफ में मिले यह हमें जो फोटेज मिली थी वो हमें जो विक्टिम है उसकी वाइफ के फोन में से मिली थी तो उनके उसको हमने उस वाट्साइब के जरीए ज्यादा बाते हो रही थी इसलिए हमारे पास साक्षे कुछ कम ही थे लेकिन उसके बाद भी हमने उसको आइडेंटिफिया किया उस आदमी को उसको हम लोगों ने इंटरिकेशन के लिए बुलाया और बाद में उसका रोल पाया गया उसको इनकी पतनी के साथ जिए मृतक है उसके पतनी के साथ इनके दो साथ से संवन्थ थे और इनको पता भी चल गया थे इसलिए लोग छुपकर बात करते थे इन्होंने वाट्साइप में जो एक अबाउट फीचर होता है उसके जरीए एक बातचीत करने का एक चैनल बनाया था और उसके वो अपने स्टेटस डाल देती थी अपने हस्बेंड की डिटेल डालती थी मड़र की प्लैनिंग इंग लोग चार ते पांच महिने से कर रहे थे तो उसके पहले एक इन्होंने हायर किलर को किसी को हायर किया उसको भी हमने अरेस्ट किया है इनका नाम है विनीद विनीद गोस्वामी को हमने अरेस्ट किया है और को लड़की की तलाश की गई वो नहीं मिला तरह एक मोटर साइकल की तलाश की गई जो की चोरी की थी ताकि पुलिस ना ढून सके और उसके बाद ये शोएब खुदी इस मडर में हिस्सा लेने के लिए उसके पास आया बचेज में वो नजर आ रहा है और उसकी वाटसाप पे जो बाते हो रही है उसका फोन चल रहा है उफ हो रहा है लेकिन वैसे उसने अरो प्लेइन मोट पे चलाय हुआ और उसके थू हम लोग इस गिलर को पकड़ पाएं इसमें और भी अक्यूज है बीच की चेन पर बीच है मॉटिव यह था कि जो पतनी थी अपने पती से छुटकारा चाहती थी वो तलाक लेना चाहती थी और उसने अपने जो लवर को इंस्टिगेट किया कि तुम इसको मर्वा दो या मार दो जैसे भी कर के वो से अलग होना चाहती तो कि नहीं हापड की रहने वाली नहीं है इन दोनों की पहचान जो है फेस्बुक से हुई थी तो कहां से रफ्ता गया है शुएप को हमने अपनी इन्वेस्टिकेशन ने पूछताज के लिए दिली में बुलाया था और दिली से उसको गिरफ्तार किया गया है विनीद गोस्वामी को उन्होंने पांच लाक रुपे द इसको दिये गए जिसने मोटर साइकल प्रवाइड की मोटर साइकल भी चोरी की है मोडिफाइड है उसका इंजन नंबर और चैसे नंबर दो अलग अलग गाड़ियों को मिला कर बनाया गया है तो वह लेकिन दोनों ही गाडिया दिल्ट यूपी के अलग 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 शहरों दो बच्चे हैं जो बड़े हैं एक 25 साल और एक 23 वर्ष का है एक बढ़िया है हमने इसमें इन्वेस्टिगेशन में सभी पहलूं पर हमने इन्वेस्टिगेशन किया है उसमें अभी तक प्रॉपर्टी का कोई अंगल निकल के नहीं है जरूर कुछ तो कलय होगा जिसकी वज़े से उसने ऐसा सोच है अपने पती से जुटकारा पाने का और मडर करवाने का तो उसके बारे में मैं अभी तो नहीं बता पाँ पांच लाग रुपे शोएब ने दिये शोएब बिजनेस करता है हापुड में रहता है वहाँ पे उसका कोई हैल्थ सप्लिमेंट्स का बिजनेस है और वहां से उसने वह पांच लाग रुपे निकार के लिए फेस्बुक के जरीए दोस्ती हुई उसके बाद यह मिलने लगे अभी एक देड़ महीना पहले भी यह दिल्ली के ही एक किसी होटल में मिले थे महिला की उमर चालेस वर्श है जैसे बटर हुआ है को खाल सा स्कूल के बार वहां तो यह लोग के बेट कर रहे थे ही वह हां पर जाया और बटर करें वह फरार होजे जाए पहले से खड़े हुए से क्या कर रहे हैं इन्होंने कई द देखके गए हैं उसका आसपास का इलाका देखके गए हैं उसकी वेर अबाउट्स के बारे में इन्होंने सारा पता था और वहां पे भी वह कुछ दूरी वेट कर रहे थे और सामने से जाकर जैसे वह बहार निकल के जो हमारे जो अभी हमारे जो विक्टिम है जब बहार न जिस पर यह सेलेंट्स आये थे, वो भी हमारी का स्टडी में है। आप लोगों को जानकर हैरानी होगी, जेबा कुरेशी की उमर 40 साल, आशिक की उमर 27-28 साल, जेबा के दो बेटे एक बेटी और आशिक का एक बच्चा, लेकिन इसको इश्क और महबत का जुनून कहिए, या फिर कुछ सनक या दिवानगी, जिसने इस जुनून को इस हद तक पहुँचाया के एक लगभग 50-52 साल के शक्स की मौत हो गई। तीन बच्चों की माँ जेबा इस हद तक जा सकती है कि अपने पती का कतल करा सकती है, ये किसी ने सोचा नहीं था, लेकिन इस ब्लाइंड कतल के केस ने तमाम लोगों को हैरान करके रख दिया कि आखिर ऐसी क्या वजहती, इतना क्या मामला था कि तीन बच्चे होने के मामले में कदम रखा गया और उसके बाद फिर इस तरहां वारदात को अंजाम दिलाया किया, बहरहाल पुलिस ने अदालत में पेशी के बाद मुहिन दीन कुरेशी की बीवी जेबा उसके आशिक शुएब और गातिल विनीद गोस्वामी को अदालत में पेश किया और उसक जगा चापेमारी भी की जा रही है, सेंटरल डिस्टिक का स्पेशल स्टाफ हो, थाना दरिया गंज की पुलीस हो, या फिर उसके अलावा ऑपरेशन स्टाफ हो, तमाम लोगों ने मिल करके इस कतल मामले को नौदीन के दरमियान हल किया, आप लोग पुलीस हैटकौर से हमा हमारे साथ इस खबर पर जुड़े आप सब का बहुत शुक्रिया, हिंदुस्तान लाइव फरान याया यूट्यूब पर सबस्क्राइब कर सकते हैं, और क्लिक कर सकते हैं बैल आइकन हमारी खबर की पहली नोटिफिकेशन के लिए, फेस्बुक पर हमारा पेज, हिंदुस् शुक्रिया, थांक यू, फॉर नाओ.